ओके, तो वंस अगेन स्वागत है आप सभी का। चलिए तो कंटिन्यू करते हैं SCIENCE के पेपर को। तो इसका क्वेश्चन नंबर टेन पे थे हम लोग, तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर कौन सा होगा बताइए?
सर
सी। करेक्ट आंसर क्या है इसका? सी। चलिए देख लीजिए टेंथ का ऑप्शन आंसर कुछ इस तरीके का है। ये देखिए यहाँ पर ये 50% डोमिनेंट एंड 50% रिसेसिव। ठीक है, डन, क्लियर हो गया। चलिए refer to the given figure, refer to the given figure depicting reflex, reflex arc. आपके सामने एक डायग्राम बनाया गया है और ये रिफ्लेक्सिव आर्क को आपको शो कर रहा है। Which of the following position shows the correct sequence of the component of the reflex arc. आपको बताना है कि रिफ्लेक्स आर्क का करेक्ट और जो सीक्वेंस है वो कौन सा शो करेगा। मतलब अब इस बाउल को पकड़ना है तो इस बाउल को पकड़ने के लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा बताइए।
नहीं बी सी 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 पक्का I am pretty sure.
किसमें?
इसमें अच्छा ये कर रहे हो, नहीं
पागल ये कर रहे हैं हम लोग।
यस, बताइए कौन सा होगा,
सर बी।
नहीं हमें ट्वेल्व करा था।
बताइए करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा।
का भी है।
चलिए आप लोग बी कह रहे हैं, देखते हैं इसका आंसर बी सही है कि नहीं है। ओके यस, चेक करेंगे, बिल्कुल सही है, एलेवेंथ का बी है। यहाँ पर दिया गया है, इसको पढ़ लीजिए, देखिए किस तरीके से ये एक्शन हुआ करती है। The sequence of the event in the reflex arc as follows. D point है सबसे पहले, receptor organ like skin perceive the stimulus and activate the sensory nerve of the impulses. Okay, sensory nerve carry, हाँ ये इसके फंक्शन नहीं है, ये मतलब जो उसके वो दिए गए हैं, हाँ टाइप नहीं है, पहले सबसे पहले कौन सा काम करेगा, सबसे पहले बाद में काम करेगा, ये इसके वो दिए गए हैं, ऑर्डर दिए गए हैं।
इसके फंक्शन बता रहा है। काम क्या है कौन
और यही आपसे ऑर्डर ही पूछा गया था कि ये किस ऑर्डर में चलेगा। तो सबसे पहले डी को पता चलेगा, डी के बाद कहाँ पे जाएगी बात, ए के पास में, ए के बाद किस में आएगी, बी में, बी के बाद किसमें, सी में, और लौट करके वापस जब सिग्नल मिलेगा तो किसको मिलेगा, ई को मिलेगा, है ना, मसल्स को मिलेगा। काम करो भाई। चलिए तो इसको पढ़ने की जरूरत तो नहीं ना, क्लियर है सब कुछ, बोलो,
यस सर।
ठीक है ना। तो लास्ट वाला पढ़ देता हूं एक बार और। Effector like muscles respond by pulling back the organ away from the stimulus. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, question number next, question number 12 है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 12 है, identify the option that indicate the correct function for purpose for serve by A B and C. चलो भाई बताओ कौन सा आंसर है इसका करेक्ट। सी आंसर कह रहे हैं store food, A store food है, बी है फ्यूचर शूट है और सी जो है फ्यूचर रूट है। चलिए आपने कहा है ऑप्शन नंबर सी का है, देखते हैं ऑप्शन नंबर सी, ट्वेल्थ का सी बिल्कुल सही है, क्या बात है भाई, ट्वेल्थ का करेक्ट आंसर है सी। ओके डायरेक्ट बिल्कुल सही है, ट्वेल्थ का आंसर सी है।
आर्टिकल
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ये लो भाई आ गया है। The graph between the I and potential difference V of the experimental verification of the Ohm's law should be of the type. तो वी और आई के बीच का ग्राफ, अरे भाई ऐसा तो होता नहीं है। हाँ ऐसा होता है क्या, बिल्कुल होता है, बी ऑप्शन का होता है। ओके बी का और इसका ऑप्शन का हुआ करता है, ठीक है ना। और देखिए ये भी गलत है और ये भी गलत है, तो करेक्ट ऑप्शन इसका क्या होना चाहिए बताइए।
सही
<laughs> इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए?
होगा।
बी। तो 13 का करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए बी, बिल्कुल सही है। सिंपल देखिए ओम्स लॉ इसी बात पे पढ़ लिया जाए। According to the Ohm's law potential difference across any conductor is directly proportional to the current flowing through it, that is V proportional to I. Hence on increasing the potential difference current will also increase and vice versa. अगर आप करंट बढ़ाओगे तो वोल्टेज बढ़ेगी, वोल्टेज बढ़ाओगे तो करंट बढ़ेगा। The graph of I versus V is a linear graph. क्यों? क्योंकि डायरेक्टली रिलेशनशिप होती है और दोनों के बीच का जो ग्राफ जाता है वो कैसा जाता है? लीनियर जाता है। A straight line graph, uh, passing through the origin. बोलो समझ में आ गया? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 14। चलो लियो भाई, ये क्वेश्चन दे दिया गया आपको, मैग्नेटिक फील्ड का क्वेश्चन है, ये तो बहुत बार अपन ने किया है। अब इसमें कह रहा है कि बताइए कैसा फोर्स महसूस करेगा इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो दिए गए हैं। ये देखिए यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। अब इसके लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा? लेफ्ट हैंड रूल। क्या लगाना पड़ेगा? Left hand rule. तो देखिए प्रोटॉन में, प्रोटॉन में लेफ्ट हैंड, ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड है, ये है आपका क्या? मैग्नेटिक फील्ड है। और आपकी प्रोटॉन की करंट कहाँ जाएगी बच्चों? ऊपर जाएगी, क्योंकि करंट जो होती है प्रोटॉन की वो करंट प्रोटॉन की डायरेक्शन में चलती है, तो ऊपर जाएगी, कर है ना। तो प्रोटॉन की करंट कहाँ जाएगी? ऊपर जाएगी। तो आप इस तरीके से हाथ करेंगे, देखिए ये आपका है, ये जा रही है आपका मैग्नेटिक फील्ड, ये जा रही करंट। तो आपका जो अंगूठा जा रहा है वो कहाँ जा रहा है? अंदर प्लेन के। कहाँ जा रहा है? अंदर प्लेन के।
अंदर।
कहाँ जा रहा है?
अंदर।
अंदर जा रहा है, प्लेन के अंदर जा रहा है। जा रहा है कि नहीं जा रहा है भाई?
सीधे जा रहा था।
आप सबसे पहले लेफ्ट हैंड यूज कीजिए, है ना, लेफ्ट हैंड यूज कीजिए। और आप जो है, आप जो है अपनी स्क्रीन को सामने रखिए, या तो आप यदि बना रहे हैं पेपर की तरफ से तो ये सारा काम पेपर के ऊपर रख करके करिए, जैसे आपकी कॉपी है। जी हाँ, यस। तो अब देखिए यदि आपने ऐसा रख लिया है तो आप देखिए सबसे पहले अपनी ये फिंगर को आप बाहर इधर रखिए। हाँ बताइए कहाँ जा रहा है, अंदर की बाहर?
सही है। कौन क्या कहाँ जा रहा है?
आपका जो अंगूठा है कहाँ जाएगा?
अंदर।
अंदर जाएगा। कहाँ जाएगा?
अंदर।
अंदर जाएगा, इनटू द प्लेन। कहाँ जाएगा?
Into the
into the plane. तो प्रोटॉन के लिए कहाँ जाएगा? इनटू द प्लेन। और इलेक्ट्रॉन के लिए यहीं कहाँ जाएगा? बाहर के लिए आएगा। कहाँ आएगा? बाहर के लिए आएगा, ठीक है ना, यस।
ऐसे।
हाँ, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए बताइए?
ए।
14 क्वेश्चन का आंसर बोलिए क्या होना चाहिए?
ए होगा। इनटू द प्लेन ना आपने बोला।
नहीं, दोनों इंटू कहाँ हो रहे हैं?
अरे उसकी बात कर रहे हैं।
देखिए एक, देखिए एक मिनट, देखिए दोनों इंटू होगा, हाँ यही होगा।
सर ए ही होगा।
देखिए कारण क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन अगर नीचे जाएगा तो करंट कहाँ बनेगी? ऊपर ही तो बनेगी ना, क्योंकि करंट की डायरेक्शन कहाँ होती है? ऊपर की तरफ। मतलब इलेक्ट्रॉन नीचे जाएगा तो करंट कहाँ जाएगी? ऊपर ही जाएगी। Opposite to the moving of electron हुआ करती है ना। तो दोनों की करंट की डायरेक्शन सेम हो गई। अब एक बार फिर देख लो, क्योंकि मेरी स्क्रीन मेरे सामने ऐसे रखी हुई है, तो मेरी स्क्रीन मेरे सामने ऐसे रखी हुई, तो मैग्नेटिक फील्ड ये है कि नहीं है बताइए?
वही हमारी भी
ये मैग्नेटिक फील्ड ये है, बोलिए ऐसा नो। अब इसके बाद जो डायरेक्शन ऑफ करंट है कहाँ है? ऊपर है। कहाँ है?
ऊपर है।
ये देखिए मैंने डायरेक्शन ऑफ करंट ऊपर कर दी, कर दिया।
कर दे।
ये देखिए मैग्नेटिक फील्ड है, ये डायरेक्शन ऑफ क्या है? करंट है, है कि नहीं है? हाँ, अब बताइए आपका अंगूठा कहाँ जा रहा है? अंदर जा रहा है। कहाँ जा रहा है? अंदर, मतलब इनटू द प्लेन। कहाँ होगा? इनटू द प्लेन।
प्लेन।
तो करेक्ट ऑप्शन इसका होगा A into the plane of the paper. तो आप थोड़ी सी practise लगेगी यहाँ पे।
सर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन में क्या है?
देखिए इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन, प्रोटॉन की डायरेक्शन में ही करंट फ्लो होती है। प्रोटॉन ऊपर जा रहा है, प्रोटॉन ऊपर जा रहा है तो करंट भी वहीं फ्लो होती है, मगर इलेक्ट्रॉन जा कहाँ रहा है? नीचे। देखो ना एरो देखो, इलेक्ट्रॉन जा कहाँ रहा है? नीचे। तो इलेक्ट्रॉन नीचे जाएगा तो करंट कहाँ जाती है? ऊपर, क्योंकि करंट की डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन के मूविंग के क्या होती है? अपोजिट होती है। क्या होती है? अपोजिट होती है। बोलो समझ में आ गया?
यस प्लस से माइनस
चलो भाई आगे चलते हैं।
एक बार
हो
चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, हाँ एक बार देखिए सिक्सटीन, अ, फोर्टीन का आंसर देख लीजिए।
टेढ़ा अंदर
हाँ बिल्कुल सही है, आंसर 14 का ए है, into the plane of the paper. 14 का आंसर देखा नहीं था हम लोगों ने। Into the plane of the paper, the proton and electron are the moving in the opposite direction to each other in perpendicular to the direction of the magnetic field. Uh, now we know that the direction of current is taken opposite to the direction of the motion of electron. हाँ भाई हमको पता है, तो डायरेक्शन जो है वो क्या बन गई, ए बन गई। चलिए, uh, ए ऑप्शन हो गया करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 का। देखो भाई क्या फाइंड करना है फाइनली। हाँ what will be the length. ओ भाई साहब बढ़िया क्वेश्चन है। देखो फंडा क्या लगेगा, R equal to rho L upon A. बोलो होता है कि नहीं होता है?
Yes sir role
R equal to rho L upon A. भाई हमको रेजिस्टेंस कितना दिया है? 10। कितना दिया रेजिस्टेंस?
ten
10। रेजिस्टिविटी भी दी गई है, देख लो कितनी दी गई है, 1.6 point सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस एट मीटर। बोले यस और नो? रेजिस्टिविटी दी गई है 1.6 point सिक्स इंटू टेन की power minus eight metre into length कितनी दी गई है, लेंथ का लापता है, लेंथ पता नहीं है, अपॉन में एरिया, बेटा एरिया सबको पता होता है, एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, होता है कि नहीं होता?
yes
सर्कुलर क्रॉस सेक्शन जो इसका बनेगा क्या बनेगा, सर्कल ही तो बनेगा, और सर्कल का एरिया कितना बनेगा बेटा बोलो, पाई आर स्क्वायर. पाई मतलब 22 अपॉन सेवन, आर का स्क्वायर बेटा डायमीटर 0.5 mm है, कितना है 0.5 mm। तो सबसे पहले बेटा डायमीटर को सेंटीमीटर में बदल दो या मीटर में बदल दो, तो डायमीटर इक्वल टू 0.5 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, क्योंकि एक एम एम में बेटा लिख लो आप लोग कॉपी में 10 की पावर माइनस थ्री मीटर हुआ करता है, एक एम एम में 10 की पावर माइनस थ्री मीटर हुआ करता है, 1 मीटर में 10 की पावर माइनस थ्री मीटर हुआ करता है।
एक एम एम में टेन की पावर माइनस
ओके, 1 मीटर में 10 की पावर माइनस थ्री मीटर हुआ करता है। इस तरीके से one M M, one M M equal to ten की पावर माइनस थ्री मीटर आ जाएगा बेटा। चलिए, सो 1 मीटर में, सॉरी, 1 मिलीमीटर में 10 की पावर माइनस थ्री मीटर हुआ करते हैं। अब देखिए आपको क्या निकालना है, एरिया। तो मेरे बच्चों area equal to pi R square, तो पाई की वैल्यू 22 अपॉन सेवन, रेडियस आपने देख ली है, ये डायमीटर दिया गया था, बोलो हाँ या ना। तो डायमीटर का हाफ कर दोगे तो क्या आ जाएगा, रेडियस, क्या आ जाएगा, रेडियस।
ready
तो 0.5 को हाफ करोगे तो कितना आ जाएगा, 0.25, 0.25 into ten की पावर माइनस थ्री।
zero point two five
तो पुट कर दीजिए बेटा यहाँ पे 0.25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, और इसका पूरे का क्या कर दो स्क्वायर, क्योंकि पाई आर स्क्वायर है। आइए देखते हैं इसकी कैलकुलेशन देख लेते हैं सोल्यूशन शीट में। तो ये देखिए पूरा का पूरा बिल्कुल डालना पड़ेगा।
पाई की वैल्यू डालना पड़ेगा क्या?
ओके, ये देखिए पूरी की पूरी सोल्यूशन इसको सॉल्व कर ली है और फाइनली एल निकाल दिया। अरे भाई 3.14 डाल दो ना, क्या फर्क पड़ता है। चलो तो इस तरीके से ये इसका आंसर आ गया। तो जल्दी से इसको एक बार कॉपी में कर लीजिए आप लोग, टाइम टाइम ले करके 5 मिनट का वक्त लीजिए, 5 मिनट ज़्यादा होता है, 2 मिनट ले लीजिए और जल्दी से इसको एक बार खुद से कर लीजिए। तो आंसर कितना आ रहा है, 123 मीटर। जल्दी से नोट करो।
भारी कैलकुलेशन है ये।
हम्म समझ ही नहीं आ रही कहाँ से
चलिए देखिए कैलकुलेशन में अगर दिक्कत हो रही है तो सबसे पहले मैं आपको इसका कैलकुलेशन करके दिखाई देता हूँ, ठीक है ना, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको कैलकुलेशन के लिए।
वाह।
तो मैं इसकी कैलकुलेशन आपको करके दिखा रहा हूँ कैसे होगी इसकी कैलकुलेशन। सबसे पहले देखिए आपके पास में आपको आर पता होना चाहिए। आर मतलब कि रेडियस ऑफ द वायर, तो आर इक्वल्स टू डायमीटर का हाफ होता है। बोलो होता कि नहीं होता?
कुछ नहीं दिख रहा।
आर इक्वल्स टू डायमीटर का हाफ हुआ करता है। एक मिनट, ओके, तो देखिए सबसे पहला काम आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको रेडियस निकालनी पड़ेगी और रेडियस आपके पास में कितनी दी गई है, जो डायमीटर आपको दिया गया है 0.5 mm दिया गया है। ओके, तो 0.5 mm ओके का हाफ कर दो, 0.5 mm का क्या कर दीजिए आप, हाफ कर दीजिए। तो 0.5 mm का आप हाफ कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये 0.25 mm, 0.25 mm, ठीक है ना। अब 0.25 mm को आप मिलीमीटर को लिखे किसमें, मीटर में, तो ये बन जाता है 0.25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। क्यों? क्योंकि एक एम एम में होते हैं टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। चलो अब सॉल्व कर दें, ठीक है ना। अब फॉर्मूला देखिए क्या होता है, फॉर्मूला होता है R equals to rho L upon A.
रोले
Okay, R equal to rho L कहते हैं जिसको, तो R A upon L, R A equal to कितना हो गया rho L, R A equals to कितना हो गया रो एल, तो R A upon rho equal to कितना आ जाएगा, एल आ जाएगा, है ना।
सही है ना?
यहां तक एल की वैल्यू आ गई, देख लीजिए एल को अलग कर दीजिए तो आर एल अलग हो जाएगा, तो आर ए अपॉन कितना हो गया, रो हो गया, ठीक है ना। अब क्या करना है आपको, अब आपको केवल वैल्यू पुट करनी है और एल का मान वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है ना। तो और यहाँ पर आपको एरिया पता होना चाहिए, तो आपके पास कितना आ चुका है, देखिए एरिया कैसे निकालेंगे, L equal to R, area की जगह पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना, हो गया पूरा पूरा पाई आर स्क्वायर और, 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 और
पाई आर स्क्वायर नीचे रो
तो वैल्यू है ना।
अपॉन में कितना, रो की वैल्यू, ठीक है ना, रो की वैल्यू, ठीक है।
फाइव वन पॉइंट सिक्स।
चलिए अब हम इसको वैल्यू को पुट करते हैं, तो rho into L into pi R square, एक मिनट और तो कुछ नहीं है ना, कुछ छूट तो नहीं गया ना, ठीक है, सब कुछ ठीक है।
तो रेजिस्टेंस टेन लिया है।
चलिए एल इक्वल टू रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है, 10 है, ठीक है, और पाई की वैल्यू कितनी है, 3.14 या 22/7, जो भी लेना हो ले लो भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता है, है ना। इंटू आर का स्क्वायर, आर का स्क्वायर देखिए 0.25, तो 0.25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री एक बार, और 0.25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री दूसरी बार, डिवाइडेड बाई रो, Divided by rho. Rho की वैल्यू देखिए कितनी दी गई है, रो की वैल्यू आपको दी गई है 1.6 point six इंटू टेन की power minus eight, one point six into ten की पावर माइनस एट।
Minus three. Minus
तो देखिए कैसा करा है, आर की जगह आप 10 यूज करिए, पाई की जगह 3.14, आर स्क्वायर 0.25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, और दो बार है तो एक बार ये लिखा, एक बार ये लिखा। अब देखिए कैसे करेंगे इसको, तो L equals to ten multiply by three point one four को मैंने लिखा 314, 314 लिख दिया और नीचे डेसिमल जो है तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया, 100 आ गया।
sir मैं इधर ही देख ले।
इंटू देखो 0.25 मतलब 25 अपॉन हंड्रेड और 10 की पावर माइनस थ्री और 10 की पावर माइनस थ्री और कितना है अपने पास में 10 की पावर, यहाँ पे 10 की पावर माइनस थ्री हो गया और एक बार फिर से 0.25 एक और दिया है तो 25 बटे कितना हो गया 100, ओके, और 10 की पावर कितना हो गया माइनस एट, 10 की पावर कितना हो गया माइनस एट,
सौ।
सर कुर्सी तोड़ देगा अभी।
ठीक है, क्लियर है। चलिए अब आगे देखिए, अब इसको सॉल्व करते हैं किस तरीके से सॉल्व होगा। देखिए 25 से 25 से 4 बार चला गया 100, 25 से ये 4 बार चला गया 100, ठीक है, 25 से ये 4 बार चला गया 100, 25 से ये 4 बार चला गया 100, इक्वल टू टेन इंटू तीन सौ चौदह
सर देख।
But
गुणे, देखो 10 की power minus three minus three कितना हो गया, 10 की पावर माइनस सिक्स हो गया, कितना हो गया minus Six, और दो ऊपर चले गए तो 10 की power minus six into ten की पावर माइनस टू मतलब कितना हो गया 10 की पावर माइनस एट, मतलब ये मिल करके और ये मिल करके बना लिए कितना 10 की पावर माइनस एट, तो ये हो गया 10 की पावर कितना माइनस Eight, और नीचे बैठा हुआ ऑलरेडी एक 10 की पावर माइनस एट बैठा है कि नहीं बैठा है, और चार गुणे चार कितना हो गया सोलह, इससे ये कैंसिल कर दो, 10 की पावर माइनस एट से 10 की पावर माइनस एट कैंसिल, तो ऊपर दस गुणे तीन सौ चौदह कर दिया आपने, तो बोलो कितना आ गया अपने पास में तीन हजार एक सौ चालीस बटे कितना सिक्सटीन, बस सॉल्व कर लो, जो आंसर आएगा वो मीटर में हो जाएगा।
minus six minus six. Eight. आठ। ग्यारह एक सौ चार। सोलह।
डन, नोट कर लो भाई आराम से।
आंसर।
ओके नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है, which of the following correctly describe the magnetic field near a long straight wire. Straight wire के पास में कौन सा मैग्नेटिक फील्ड को करेक्टली डिस्क्राइब करेगा? Number one, the field consist of straight lines perpendicular to the wire. The field consist of straight line parallel to the wire. The field consist of radial line originating from the wire. The field line consist concentric circle. बिल्कुल सही बात है, आपने देखा था ओरेस्टेड का एक्सपेरिमेंट जो स्ट्रेट वायर के लिए क्या था, क्या किया था, फील्ड लाइन कैसी होती है, कंसेंट्रिक सर्कल हुआ करती हैं, तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी होगा, सर्कुलर लूप।
सर्कुलर लूप बना।
बिल्कुल सही, जो स्ट्रेट वायर होता है उसके लिए सर्कुलर लूप बनाया करती है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा D. The magnetic field lines due to straight current carrying wire form are concentric circle with centre on the wire. बिल्कुल सही बात है, तो आंसर होगा इसका डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 क्या, 17 टू 20, भाई असर्शन रीजन आ चुके हैं। देखिए तो असर्शन रीजन के ऑप्शंस तो आप लोग को याद होगा होंगे, इतने बार कर लिए हो, है ना। सीधे सीधे आप सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 ए, है, denaturated alcohol is not suitable for the drinking purpose. सही बात है भाई, डीनेचुरेटेड अल्कोहल मैंने आपको बताया था, अल्कोहल में थोड़ा सा मेथनॉल मिला दिया जाता है जिसके कारण वो पीने के लिए सही नहीं रहता है, है ना, और उसको यदि पी लेंगे तो आ, मौत तक हो सकती है।
लेबल लगा देते हैं।
Denaturated alcohol, denaturated alcohol, because denaturated alcohol has the same taste and smell and drinkable alcohol. भाई साहब देखो बिल्कुल, because denaturated alcohol has not same taste and smell as the drinking alcohol. कहा गया है कि जो डीनेचुरेटेड अल्कोहल है, डीनेचुरेटेड अल्कोहल है उसमें सेम टेस्ट होता है, सेम टेस्ट होता है और स्मेल होती है एज ड्रिंकेबल अल्कोहल, है ना। तो देखिए इसका आंसर क्या है, इसका आंसर ये है कि भाई पहला वाला तो सही है मगर दूसरा वाला सही नहीं है, पहला वाला सही है दूसरा वाला सही नहीं है।
सर तभी तो लेबल लगा
ये कह रहा है कि डेनेचुरेटेड नहीं, स्मेल अलग हो जाती है, कलर भी अलग हो जाता है, इसका स्मेल और कलर दोनों क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं।
स्मेल सेम रहती है मतलब तब। ड्रिंकेबल है। बट लिखा है।
देखो भाई पहला वाला क्वेश्चन देखो, denaturated alcohol is not suitable for the drinking purpose. देखो क्या कह रहा है पहला वाला कि denaturated alcohol is not suitable for the drinking purpose, ये बिल्कुल सही बात है। तो पहला वाला ट्रू है, पहला वाला क्या है, ट्रू है, और दूसरा वाला फॉल्स है, दूसरा वाला फॉल्स है।
हाँ ना।
17 का ऑप्शन देखते हैं, तो 17 का क्या आंसर है देखिए, 17 का बिल्कुल सही करेक्ट आंसर सी।
सी।
अब पढ़ लीजिए, देखिए 17 का सी ऑप्शन क्या कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है 17 का ऑप्शन कि denaturated alcohol is not suitable for the drinking purpose because it contains some poisonous substance like methanol. मैंने बताया आपको कि डीनेचुरेटेड अल्कोहल में, डीनेचर्ड अल्कोहल में क्या मिला दिया जाता है, मेथनॉल मिला जाता है। क्या मिला जाता है, मेथनॉल।
मेथनॉल।
इसका रंग बदल जाता है, कॉपर सल्फेट मिला देने से इसका कलर नीला हो जाता है। क्या हो जाता है, कलर नीला, which result in the coagulation of the protoplasm causing nausea, blindness and even death.
नील।
जिसको पी लेने से अपना जो होता है ब्लड क्लॉट कर जाता है, प्रोटोप्लाज्म क्लॉट कर जाता है और जिसके कारण डेथ भी हो सकती है। Hence A is true but R is false, मतलब ए ट्रू होता है और आर इज फॉल्स. इसमें से बेटा बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया कि डी नेच-, डीनेचर्ड अल्कोहल क्या हुआ करता है। तो प्योर अल्कोहल में लिख लो कॉपी में आप लोग कि अगर प्योर अल्कोहल में मिला दिया जाए क्या कुछ पॉइजनस सबस्टांस जैसे मेथनॉल, प्योर अल्कोहल में क्या मिला दो, मेथनॉल मिला दो, कॉपर सल्फेट मिला दो, जिसके कारण ये पीने योग्य नहीं बचता है, इस प्रकार के अल्कोहल को क्या बोलते हैं, डीनेचर्ड अल्कोहल। बोलो क्लियर भाई बात।
अरे मैं हुआ नहीं
चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। हाँ ये देखिए भाई साहब, ये आपका जीन्स वाला क्वेश्चन है, 18 वाला बायोलॉजी का है, तो मैं आपको क्वेश्चन नंबर 19 जो है वो भी बायोलॉजी का है, जल्दी से देखिए इसको। क्वेश्चन नंबर 18 और 19 को देखिए क्या प्रॉब्लम है, देखिए इनमें। क्वेश्चन नंबर 18 और 19 करिए बायो के पार्ट।
अठारह।
चलिए तो आंसर चेक करते हैं 18 का। तो 18 का करेक्ट आंसर है B, both A and R are true but R is not the correct explanation of A. तो बिल्कुल सही बताया आप लोगों ने 18 का भी। चलिए 19 का देखते हैं, 19 का देखिए, 19 का सी ऑप्शन आपने बताया है, 19 का सी बताया ना, ओके 19 का नहीं बताया तो 19 भी एक बार देख लीजिए।
नहीं नहीं अभी नहीं बोला तो नहीं बायोलॉजी।
19 का देखिए,
Chemical reaction.
Photosynthesis is opposite biochemical reaction of respiration. हाँ सही बात है ना, रेस्पिरेशन के अपोजिट है। Energy is utilise during respiration, respiration में तो भाई साहब एनर्जी रिलीज होती है, है ना, तो ए ट्रू है और आर क्या है, फॉल्स है। ए ट्रू है और आर फॉल्स है। देखो फोटोसिंथेसिस जो है बायोकेमिकल रिएक्शन ऑफ रेस्पिरेशन का अपोजिट है, बिल्कुल सही बात है भाई। फोटोसिंथेसिस क्या होती है, रेस्पिरेशन की अपोजिट होती है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मतलब ये ट्रू है। अब कह रहा है energy is utilise during respiration, अरे भाई साहब रेस्पिरेशन में हमारी बॉडी सेल्स ऑक्सीजन लेती है तो क्या निकलती है, एनर्जी। क्या निकलती है, एनर्जी। तो रेस्पिरेशन कैसी प्रोसेस है, एक्सोथर्मिक। कैसी प्रोसेस है? और यहां पर बोला जा रहा है कि एनर्जी यूटिलाइज होती है, ऐसा नहीं है भाई साहब, सांस लेते हैं तो एनर्जी मिलती है ना कि यूटिलाइज होती है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, A is correct and C is false. बोलो क्लियर हुआ? तो इसका आंसर क्या होगा, करेक्ट सी हो option. Okay, A is true and R is false. बोलो करेक्ट है, आंसर पढ़ लेता हूं। Respiration is defined as the process of the bio, biochemical oxidation of the nutrients at the cellular level during which energy is released. हाँ, which is, which is whereas photosynthesis of glucose molecule, ठीक है ना, photosynthesis is the synthesis of the glucose molecule. बोलो 19 नंबर क्लियर है, क्लियर है कि नहीं है? चलिए क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। हाँ क्वेश्चन नंबर 20 फिजिक्स का पार्ट है। ये देखिए, a current carrying conductor experiences a force in a magnetic field. बोलो ट्रू बात है कि गलत बात है? बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर आप एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रख देंगे तो याद है आपको हिलने लगता है, मैंने एक्टिविटी बताई थी आपको कि अगर एक, हाँ बिल्कुल सही।
हाँ वो नीडल हिलने लगती है।
चलिए रीजन क्या दिया है, the force acting on a current carrying conductor on a magnetic field is due to the interaction between the magnetic field produced by the conductor and external magnetic field.
sir सही है दोनों।
सही तो
मैंने दोनों बताया था, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, एसर्शन भी करेक्ट है और इसका रीजन भी करेक्ट है।
करेक्ट है।
तो देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर जो है,
ये बता रहा है वो बता रहा है करेक्टरिस्टिक
यही।
एक मिनट, बट इसका आंसर बी दिया गया है। चलिए पढ़ लेते हैं इसको क्या होगा। हाँ मतलब रिलेट नहीं कर रहा क्या?
बी ही होगा। रिलेट नहीं कर रहा ना।
नहीं सर वो तो।
क्यों रिलेट नहीं कर रहा भाई?
सर
देखिए current experience of magnetic force, ये एसर्शन हो गया एंड रीजन आपको दिया गया है,
घर जाके करना है ये सब प्लीज। मैं कुछ कर नहीं रहा।
और रीजन जो आपको दिया गया है।